खबर मोतिहारी से, जहां कोटवा में स्थित शिवधर अनूठा उच्चधर माध्यमिक विद्यालय वसूली का केंद्र बना हुआ है, जहां एक विद्यार्थी से दो दो बार रजिस्ट्रेशन फीस वसूला जा रहा है। प्रधानाध्यापक और उनके द्वारा अधिकृत स्टाफ के द्वारा विद्यार्थियों से अवैध वसूली का काम किया जा रहा है। बच्चों ने बताया कि उनसे पहले भी रजिस्ट्रेशन का फीस लिया जा चुका है, पर रजिस्ट्रेशन नहीं किया गया। अब फिर से दोबारा रजिस्ट्रेशन फीस की मांग की जा रही है, जिसको लेकर बच्चों में काफी नाराजगी है। दरअसल प्रधानाध्यापक रत्नेश कुमार के द्वारा हिमांशु कुमार को बच्चों का रजिस्ट्रेशन करने और रजिस्ट्रेशन फीस वसूलने के लिए अधिकृत किया गया था, जिसके बाद बच्चों ने पैसे भी दिए और रजिस्ट्रेशन के लिए आवेदन भी किया, लेकिन कुछ दिनों के बाद हेडमास्टर ने उस व्यक्ति को गबन के आरोप में विद्यालय से बाहर निकाला और उस पर मुकदमा भी दर्ज किया। सबसे बड़ी बात यह है कि एडमिशन और रजिस्ट्रेशन के लिए प्रिंसिपल के द्वारा टेंडर निकाला जाता है। जो ज्यादा पैसा देता है उसको ही स्कूल की वेबसाइट का लॉगिन पासवर्ड दिया जाता है।